Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 2.1 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। राइट the predecessor of, ये चार नंबर दे रखे हैं, इनका आपको predecessor निकालना है। अब predecessor का मतलब होता है पिछला नंबर, जस्ट पिछला नंबर जो भी आपको दिया है उससे जो पहले आएगा, एक स्टेप पहले, वही आपका predecessor होता है। अब जैसे 94 है तो 94 से पहले क्या आएगा? सिंपल 93 ही आएगा। तो जो भी नंबर दिया हो आपको उसमें से आप एक माइनस कर लिया करें तो आपको predecessor पता चल जाएगा। 4 में से 1 गया तो 3 आया, 9 का 9 आ गया, तो इसका predecessor हो गया है 93। अगला नंबर देखिए बी पार्ट, यहाँ पे लिखा है 1 और 4 टाइम्स 0। अब आपको पता नहीं चलेगा कि इससे पिछला नंबर क्या होगा एकदम से देखने से, तो इसमें क्या है, 1 माइनस कर लीजिए, 1 और 1 2 3 4, ये आपका नंबर है, इसमें से 1 माइनस कर लेते हैं, ये कर लिया 1। अब 0 से तो 1 जा नहीं सकता, ये 0 इसके पास जाएगा, यहाँ भी कैरी नहीं ले सकता, यहाँ जाएगा इसके पास भी नहीं है, यहाँ जाएगा इसके पास भी कोई नंबर नहीं है, ये यहाँ पे जाएगा 1 के पास, तो 1 इसको दे देगा और ये अपने आगे लगा के खुद को 10 बना लेगा। और 1 के पास तो कुछ बचा नहीं, 1 ही था, वो इसने यहाँ दे दिया, तो इसके पास 0 बचा। अब ये 10 अगले वाले 0 को दे के इसे तो 10 बना देगा और खुद ये अब 9 रह जाएगा। ये 10 अगले वाले को दे देगा तो अगला 10 बन जाएगा और खुद अब ये 9 रह जाएगा। ये 10 इसको अगले को दे देगा कैरी, तो ये 10 बन जाएगा और ये खुद अब 9 ही रह जाएगा। अब हम इसे सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब यहाँ 10 है, 10 में से 1 गया तो 9 बचा। यहाँ 9 बना है, 9 में से कुछ नहीं जा रहा 9। यहाँ 9 है, 9 में से कुछ नहीं जा रहा 9। यहाँ पे 9 है, 9 में से कुछ नहीं जा रहा 9। यहाँ पे 0 है और यहाँ 0, तो 0 0 कुछ भी नहीं 0। तो ये आया है आपका नंबर 9999। तो ये इसका predecessor है। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखना। predecessor हो गया है 9 9 9 9, कॉमा लगा लेना इंडियन सिस्टम में, तो 3 पे कॉमा लग गया पहला। चलिए इसके बाद इसका सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट के अंदर 208090। अब अगर इसका आपको डायरेक्ट predecessor निकालना हो तो डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं। देखिए पीछे 90 लिखा हुआ है, अब 90 से पहले आता है 89, तो बाकी सारा सेम रहेगा, बस ये 90 का 89 हो जाएगा क्योंकि 90 से पहले 89 होता है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन लगती है तो आप सब्ट्रैक्ट कर ले। चलिए सब्ट्रैक्ट करके ही दिखा देता हूँ। 1 माइनस कर लेते हैं, तो 0 से तो 1 नहीं जाएगा, ये इस पे से कैरी लेगा, ये 10 बन जाएगा और 9 के पास 8 रह जाएगा। तो 10 में से 1 गया तो 9 आ गया, 8 से कुछ नहीं जा रहा तो 8, और 0 का 0, 8 का 8, 0 का 0 और 2 का 2, तो यही आया ना, तो ये इसका predecessor हो गया।
तो अगर आपको डायरेक्ट आंसर दिखाई दे रहा है और किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है तो ये करने की भी ज़रूरत नहीं है। एग्जाम में टाइम बचाने के लिए आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। बस ये कॉन्सेप्ट है, इसलिए मैं कर करके दिखा रहा हूं आपको। अगला नंबर देखिए seven six five four three two one. अब यहाँ पीछे ट्वेंटी वन लिखा हुआ है, ट्वेंटी वन से पीछे क्या होता है, ट्वेंटी होता है। तो बाकी सारा सेम रहेगा और इसका predecessor हो जाएगा seven six five four three two और ये ज़ीरो। ये ट्वेंटी वन का ट्वेंटी हो गया। माइनस करके भी देख लीजिए, ये थ्री टू ज़ीरो कर लिया मैंने, सर यहाँ पे वन है, ये ओरिजिनली ये वन है, इसमें से वन ही माइनस करना है, तो वन में से वन गया तो ज़ीरो आ गया और बाकी सारा सेम टू सेम है। टू का टू, थ्री का थ्री, फोर का फोर, फाइव का फाइव, सिक्स का सिक्स और सेवन का सेवन। कॉमा लगा ले, तीन पे कॉमा और फिर दो पे कॉमा। तो predecessor का जस्ट सिंपल सा मतलब होता है कि उससे जस्ट एक पहला नंबर, और जब हम वन माइनस कर देते हैं तो उससे पहला नंबर पता चल जाता है। अगर आपको पीछे के नंबर आसान दिखाई दे रहे हैं तो आप बिना सब्ट्रैक्ट किए भी कर सकते हैं, और कहीं-कहीं कोई नंबर अगर मुश्किल दिखाई दे रहा है, बहुत सारे जीरोज लग रहे हैं, डायरेक्ट आंसर नहीं समझ में आ रहा है, तो सिंपल है, माइनस कर लें। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।